सात बज चुके, शाम के छह बज चुके हैं। आप इस वक्त Times Now Navbharat पर हैं, Logtantra आप देख रहे हैं। मेरा नाम है Ankit Tyagi. सबसे पहले आपको बता देते हैं कि आज आपसे जुड़ी ऐसी कौन सी खबरें हैं जिन पर हमारी नजर बनी रहेगी। लखनऊ में जो मुसीबत वाली बारिश है उसके बारे में बात करेंगे। हालात वहां पर बेहद खराब हैं इस समय, क्योंकि एयरपोर्ट तक वहां से कई फ्लाइट्स को डाइवर्ट कर दिया गया है। इसके बाद बात करेंगे एनसीआरबी के डेटा की, यानी कि नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की जो नई रिपोर्ट आई है उसकी, जिसमें यही बताया गया है कि साल 2020 में किस तरीके से राज्यों में अपराध का जो ग्राफ है वो बढ़ा है। खासकर से राजस्थान की बात करेंगे, जहां पर रेप के जो मामले हैं वो बेहद चिंताजनक हैं। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर से शुरुआत करते हैं। ब्रेकिंग न्यूज आ रही है। टी ट्वेंटी जो क्रिकेट टीम है उसकी कप्तानी छोड़ेंगे Virat Kohli. T twenty world cup के बाद छोड़ेंगे कप्तानी। अक्टूबर में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होना है, उसके बाद विराट कोहली खुद ट्वीट करके उन्होंने ये जानकारी दी। सौरव गांगुली और जय शाह से भी उनकी बातचीत हुई है। तो विराट कोहली टी ट्वेंटी जो टीम है उसकी कप्तानी अब छोड़ेंगे। देखना होगा कि किसको कप्तानी मिलती है। रोहित शर्मा इसके प्रबल दावेदारों में से एक दिखे जा रहे हैं, लेकिन अब जिस तरीके से विराट कोहली अभी तक जो तीनों फॉर्मेट थे, यानी कि वनडे, टेस्ट और टी ट्वेंटी, उसमें भारत की कप्तानी जो क्रिकेट टीम है उसकी कप्तानी संभाल रहे थे, उसमें से एक अब जो कप्तानी है टी ट्वेंटी की, वो विराट कोहली अब छोड़ेंगे, ये उन्होंने खुद बात कही है। मेरे सहयोगी वैभव हम इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं। वैभव, कितनी बड़ी खबर है ये, क्योंकि पिछले कई महीनों से या कहीं एक आध साल से ये चर्चा चल रही थी कि क्या हमें भी बाकी देशों की तरह अलग फॉर्मेट में अलग कैप्टन लेने चाहिए। क्यों ये फैसला किया जा रहा है और कौन है प्रबल दावेदार?
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, स्प्लिट कैप्टनसी के बारे में जैसे आपने बात की, इंडिया में स्प्लिट कैप्टनसी का जो कल्चर था, जब महेंद्र सिंह धोनी ने पहली बार टेस्ट क्रिकेट से कप्तानी छोड़ी थी, संन्यास लिया था, तो विराट कोहली को टेस्ट का कैप्टन बनाया गया था और महेंद्र सिंह धोनी ने ओडीआई और टी ट्वेंटी की कप्तानी कैरी फॉरवर्ड की थी। तो आज विराट कोहली ने, मतलब ये मेरे लिए बहुत शॉकिंग न्यूज़ है, क्योंकि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से ठीक एक महीना पहले इस तरीके के न्यूज़ आना, खुद विराट कोहली का सामने आकर बोलना कि वो टी ट्वेंटी की कप्तानी छोड़ रहे हैं। देखिए, इंडियन क्रिकेट में ऐसा नहीं होता, बहुत ही रेयर होता है। एक महेंद्र सिंह धोनी एक एक्सेप्शन थे, उनके अलावा कभी भी कोई कप्तान आकर कप्तानी छोड़ता नहीं था। या तो सेलेक्टर्स या बीसीसीआई उनको मजबूर करते थे कि आपको कप्तानी छोड़नी होगी, आप कप्तानी ठीक से नहीं कर पा रहे हैं। और विराट कोहली टी ट्वेंटी की कप्तानी छोड़ रहे हैं, ये मेरे लिए अपने आप में एक बहुत बड़ा शौक है, क्योंकि विराट ने 2017 में टीम इंडिया की कमान संभाली थी, कप्तान बने थे, और तब से लेके अब तक विराट कोहली की कप्तानी में आपने टी ट्वेंटी क्रिकेट में बहुत अच्छा किया और ये पहला मौका रहने वाला है जब Virat Kohli T twenty world cup में हिंदुस्तान की कप्तानी कर रहे हैं। और वर्ल्ड कप से एक महीना पहले विराट कोहली का ये पूरी तरीके से बयान आना एक सोशल मीडिया पे, जिस तरीके से उन्होंने कहा कि मैं कप्तानी छोड़ रहा हूँ, मैं अपने आप से मैं बहुत शॉक्ड हूँ, क्योंकि अगर आपको कप्तानी छोड़नी थी तो आप टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जब खत्म होता है या टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में हिंदुस्तान का जो आखिरी मुकाबला होता है उसमें भी विराट कोहली ये अनाउंस कर सकते थे।
बिल्कुल जी
मतलब मेरे हिसाब से मेरे लिए बहुत बड़ा शौक है। अगर मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि उन्होंने क्या लिखा है इस पूरा जो उन्होंने एक लेटर ट्वीट किया, उन्होंने लिखा understanding workload is a very important thing and considering my immense workload over the last eight to nine years playing all three formats and captaining regularly for five six year, यानी कि ये कहना चाह रहे हैं जो वर्कलोड मैनेजमेंट की बात होती है, विराट कोहली इकलौते पिछले सात आठ सालों से एक ऐसे खिलाड़ी रहे हैं जो तीनों फॉर्मेट में लगातार खेलते आ रहे हैं, लगातार कप्तानी करते आ रहे हैं और जो वर्कलोड मैनेजमेंट है किसी तरीके से उनका वर्कलोड मैनेजमेंट कम करने की वजह से।
ठीक है। वैभव, एक बात एक बात समझना चाहता हूं आपसे, क्योंकि जो वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट है उसको लेकर कई बार ये बात उठी कि रोहित रोहित शर्मा को उसकी कप्तानी दे देनी चाहिए, रोहित शर्मा को भी मौका मिलना चाहिए, वनडे में उनकी परफॉर्मेंस काफी अच्छी भी रही है। तो कौन आप देख रहे हैं दावेदार, और क्या वर्कलोड के साथ साथ टीम में भी किसी तरीके के एक नई कॉम्बिनेशन, एक नई स्ट्रैटेजी के तहत ये बदलाव लिया जा रहा है?
देखिए, मैं आपको पूरा भी इनसाइड स्टोरी बताऊं कि विराट कोहली जो टी ट्वेंटी से आ, कप्तानी छोड़ी है वो इसलिए छोड़ी है कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप अगले एक महीने में शुरू होने वाला है। उसके बाद टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो अगले साल होना है ऑस्ट्रेलिया में, उसके लिए पूरा एक साल मिलेगा रोहित शर्मा को कि अगर वो अपने हिसाब से टीम बनाना चाहें, एक नई टीम बिल्ड करना चाहें, तो उसके लिए रोहित को एक साल मिलेगा। ओडीआई की कप्तानी विराट कोहली ने इसलिए नहीं छोड़ी और बीसीसीआई ने भी उन्हें ओडीआई की कप्तानी छोड़ने के लिए इसलिए नहीं कहा क्योंकि 2023 में हिंदुस्तान में ही वर्ल्ड कप होना है और विराट कोहली, अगर मैं बात करूं, ज्यादा समय नहीं है 2023 वर्ल्ड कप में, सिर्फ डेढ़ साल का वक्त है, तो डेढ़ साल के वक्त में आप ओडीआई के लिए नया कप्तान नहीं बनाते क्योंकि इतने कम समय में वो कप्तान भी आकर कुछ नहीं कर सकता, वो कप्तान भी आकर टीम नहीं बना सकता। तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप अगले महीने से शुरू होना है और उससे पहले मैं जो कहूं लगातार जो खबरें आ रही है ना उससे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप।
ठीक है वैभव, एक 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 सेकंड आपको रोकना चाहता हूं। कीर्ति आजाद साहब हमारे साथ जुड़ रहे हैं इस वक्त। कीर्ति साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। मैं आपसे समझना चाहता हूं सर, किस तरीके से देख रहे हैं आप ये अनाउंसमेंट विराट कोहली का? आ, इंडिया के मतलब टॉप मोस्ट बैट्समैन, ऑलरेडी एक बहुत बड़े क्रिकेटर, पिछले चार पांच साल से लगातार तीनों फॉर्मेट में कप्तानी कर रहे हैं। आज उन्होंने जब ये फैसला करके खुद ही ये ट्वीट किया है कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद, जो कि एक महीने बाद है, उस छोड़ देंगे कप्तानी, कैसे देख रहे हैं सर उसको आप?
देखिए, यह हर एक खिलाड़ी के ऊपर व्यक्तिगत रूप से निर्भर करता है कि वह कैसे देखना चाहता है। जब कभी सचिन तेंदुलकर ने कप्तानी छोड़ी थी तो उन्होंने अपना कुछ सोच करके छोड़ा होगा, या एम एस धोनी ने छोड़ी थी तो कुछ ना कुछ बात रही होगी। उसी प्रकार से यह जितने बड़े खिलाड़ी होते हैं वो समय अपना तय करते हैं कि समय क्यों छोड़ना है, क्या करना है, नहीं करना। हम लोग के साथ क्या रहता है कि हम लोग बाल की खाल निकालने में लगे रहते हैं। अच्छा कर रहे थे कप्तानी में तो हम लोगों ने कहा कि वाह भाई क्या बात है, किसी ने कुछ नहीं कहा, इतने सारे रन उन्होंने बनाए, सेंचुरीज बनाई, हाफ सेंचुरीज बनाई, कप्तानी की बढ़िया सीरीज जीते उन्होंने अलग अलग जगह जाकर। जब थोड़ा उनका परफॉर्मेंस खराब होना शुरू हो गया तो लोगों ने कहना शुरू किया उनकी कप्तानी खराब है। तो हमारे अंदर एक जो विनिंग स्पिरिट होनी चाहिए ना, वो विनिंग स्पिरिट है हमारे अंदर, विनिंग स्पिरिट है, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट नहीं है। और यही कारण से हम किसी के अंदर भी मीन मेक निकालना शुरू कर देते हैं कि हल्का कोई भी किसी का समय खराब हो। उन्होंने तय किया है, वो उनका सोच है, आगे अच्छा खेलते रहें, भारत का प्रतिनिधित्व करते रहें, देश को जिताते रहें, अच्छा प्रदर्शन करते रहें, यही अपेक्षा रखते हैं उनसे।
कीर्ति जी, लेकिन जैसे वैभव भी मेरे सहयोगी साथ में हैं, वो भी आपसे एक आध सवाल लेना चाहते हैं, पर मैं उससे पहले पूछना चाहता हूं कि क्या हिंदुस्तान में जैसे वर्कलोड मैनेजमेंट की बात विराट कोहली भी कर रहे हैं, स्प्लिट कैप्टेंसी जो कई देशों में देखी जाती है, वैसा एक कल्चर हिंदुस्तान में भी डेवलप होना चाहिए?
देखिए, क्या कल्चर डेवलप होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। अब तीनों में, तीनों जगहों पर तो अच्छा प्रदर्शन कर रहे थे, कर रहे हैं। और कप्तानी की जहां तक आए, कप्तान के रूप में उन्होंने बड़ा अच्छा प्रदर्शन किया है। अब हम एक टेस्ट सीरीज का फाइनल क्या हार गए तो सब उनके पीछे पड़ गए, लेकिन किसी ने ये नहीं देखा कि हम एक नंबर पर थे। तो ये सारी चीजें हैं। क्रिकेट अब ऐसा खेल हो गया है जो पहले बहुत ही टेक्निकल रहा करता था, आज भी वो टेक्निकल है, लेकिन आज सब आम व्यक्ति पूरा 110 करोड़ जनता का वो जानता है, उसकी अपनी अपनी ओपिनियन है तो उसके सामने सिर झुका देते हैं। लेकिन अंततः बात यही है कि जो जहां फिट होता है वो उस टीम में रहता है।
जी, मैं आपसे एक सवाल जानना चाहता हूँ। 2008 से लेकर 2021 तक से मैं विराट कोहली को लगातार फॉलो कर रहा हूँ, कई इंटरव्यूज उनके किए, कई बार उनके साथ काफ़ी टाइम भी स्पेंड किया। सर, वर्ल्ड कप से एक महीना ठीक पहले विराट कोहली को आपको क्या लगता है क्या जरूरत पड़ी कप्तानी ये ऐलान करने की कि मैं वर्ल्ड कप के बाद कप्तानी छोड़ दूंगा? आप वर्ल्ड कप के बाद भी ये डिसीजन ले सकते थे।
हाँ, मैं उनसे फोन पे बात करके आप मुझसे जब अगली बार बुलाएंगे तो जरूर आपको बता दूंगा क्यों उन्होंने ऐसा किया।
नहीं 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 सर, आप इसके पीछे क्या लॉजिक देख रहे हैं? या तो ये माना जाए कि शायद इस वर्ल्ड कप में, या तो जो खबरें लगातार आ रही हैं, शायद ये भी एक रीजन हो सकता है कि इस वर्ल्ड कप में भी जो रोहित शर्मा का रोल हम देख रहे हैं लगातार, कि जिस तरीके से प्लेयर सिलेक्शन में रोहित शर्मा का रोल काफी ज्यादा रहा इस टीम में, ये जो टीम का चयन हुआ है, तो शायद वो देखा जा रहा है कि शायद अब जो रोहित का डोमिनेंस है वो टी ट्वेंटी क्रिकेट में हमें ज्यादा देखने को मिलेगा।
मुझे कोई मुझे कोई उनका मैं तो ठीक है, तो आपकी ऐसी सोच है, बहुत बढ़िया बात है। तो लोग अलग अलग तरीके से सोचते हैं, वो अपने तरीके से सोच रहे होंगे। अब मैं उसके बारे में विश्लेषण कैसे कर दूं और बाल की खाल कैसे निकालूं? मैं ये कह सकता हूं बड़े अच्छे खिलाड़ी हैं, उन्होंने बड़ी अच्छी कप्तानी की है, टीम को जिताया है। उनको संभवतः मन में यह हो रहा होगा कि ये समय मैं अपनी बल्लेबाजी पे अधिक और कप्तानी पे कम दिमाग लगाऊं, इसलिए छोड़ दे रहे होंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया सर हमसे जुड़ने के लिए। कीर्ति आजाद साहब इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए थे। वैभव, कीर्ति साहब तो शायद मुझे लग रहा है कि सीधा जवाब नहीं दे रहे थे, लेकिन मैं तुम आपसे समझना चाहूंगा कि इस तरीके से जैसे हम यही बात जो हम कर रहे हैं कि वर्ल्ड कप से पहले कप्तानी छोड़ना, रोहित शर्मा शायद उसके बाद वो अगर कप्तान बनते भी हैं तो क्या कहीं ना कहीं थोड़ा कंफ्यूजिंग सिग्नल नहीं होगा? किसकी टीम किसकी बात ज्यादा मानी जाएगी, किसके खिलाड़ी, मतलब एक कप्तान के पास एक एक संरचना होती है, एक रोड मैप होता है, वो कुछ खिलाड़ियों को लेकर उनकी पोजीशनिंग को लेकर, उसमें कुछ कंफ्यूजन नहीं दिखाई पड़ेगी?
देखिए कंफ्यूजन अब आपको ना लगातार कंफ्यूजन हर हफ्ते हर मैच के साथ आपको कंफ्यूजन देखने को मिलेंगे, क्योंकि अभी ये जो सिलेक्शन हुआ है उस सिलेक्शन में भी काफ़ी सारे सवाल लगातार उठते रहे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को लेकर कि इस खिलाड़ी का चयन क्यों नहीं हुआ, उस खिलाड़ी का चयन क्यों क्यों हुआ। मैं आपको बता दूं, मुंबई इंडियंस जहां रोहित शर्मा कप्तान है, राहुल चहर को चुना गया ओवर एक्सपीरियंस युजवेंद्र चहल। तो ये लगातार बता रहा है कि रोहित शर्मा का जो shorter version of the game है, क्योंकि रोहित शर्मा की कप्तानी में पांच बार मुंबई इंडियंस आईपीएल का खिताब जीत चुकी है, पिछली बार चैंपियन बनी और इस बार भी अगर आईपीएल पूरा होता तो मुंबई इंडियंस ही प्रबल दावेदार थी उस खिताब को जीतने के लिए। तो ये अब लगातार बता रहा है कि जो shorter version of the game है उसमें जो बीसीसीआई ने ये मन बनाया है कि अब हम ये चाहते हैं कि रोहित शर्मा आगे चल के हिंदुस्तान की कमान संभालें, क्योंकि आप रोहित शर्मा को टेस्ट की कप्तानी नहीं दे सकते, क्योंकि रोहित शर्मा की अगर मैं फिटनेस की बात करूं तो वो बहुत सारी तमाम चीजें रहती है। तो शॉर्टर वर्जन में वो एक प्रोवन चॉइस है, जिस तरीके से वो कप्तानी लगातार करते हुए आए हैं। इससे पहले हिंदुस्तान की भी उन्होंने कप्तानी की है, एशिया कप में हिंदुस्तान को चैंपियन बनाया था रोहित शर्मा ने अपनी कप्तानी में। तो रोहित शर्मा एक प्रूवन कैप्टन है shorter version of the game के। तो लेकिन फिर भी मतलब मैं बहुत ज़्यादा शौक हुआ हूँ कि कभी भी मैंने नहीं देखा कि इतने बड़े इवेंट से पहले हिंदुस्तान का कोई कप्तान आए, वो ये बोले कि मैं इस फॉर्मेट की कप्तानी छोड़ रहा हूं। महेंद्र सिंह धोनी ने इससे पहले परंपरा शुरू की थी जब ऑस्ट्रेलिया में उन्होंने तीसरे टेस्ट मैच के बाद ये अनाउंस किया था कि वो कप्तानी छोड़ रहे हैं, उन्होंने रिटायरमेंट ही ले लिया था, तब आपने विराट कोहली को कप्तान बनाया था।
बिल्कुल।
तो मेरे लिए खुद अपने आप में शॉकिंग। अब ये देखना जरूर होगा कि विराट कोहली का एज अ कैप्टन ये आखिरी वर्ल्ड कप रहने वाला है। तो एज अ कैप्टन अभी तक विराट कोहली की कप्तानी में आपने कोई भी आईसीसी का इवेंट नहीं जीता, चाहे वो चैंपियंस ट्रॉफी 2017 हो, 2019 का वर्ल्ड कप हो या वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप हो, तीनों विराट की कप्तानी में आप जो उनका या तो सेमीफाइनल में पहुंचे या फाइनल में आप हारे हैं।
हम्म।
अब विराट की कप्तानी में
ट्वीट किया है वैभव, उसमें भी उन्होंने कहा है कि टी ट्वेंटी में भी और वैसे भी वो अपनी बैटिंग पे और ज्यादा फोकस करना चाहते हैं।
जी।
मैं आपसे ये समझना चाहता हूं वैभव जिस तरीके से ये अभी अनाउंसमेंट आया, जिस तरीके से हम संरचना की बात भी कर रहे हैं you know world cup के लिए आगे भी जा, जाने के लिए, महेंद्र सिंह धोनी की वापसी भी हो रही है एक रोल में, एक अहम रोल में टीम इंडिया के साथ, क्या उसका भी कोई ना कोई असर है इस डिसीजन पर?
नहीं, मुझे नहीं लगता कि महेंद्र सिंह धोनी का कोई असर होना चाहिए कि Mahendra Singh Dhoni as a mentor जो हिंदुस्तान की टीम में आए हैं तो उनका कोई रोल या उनका कोई इन्फ्लुएंस रहेगा, क्योंकि मैंने हमेशा ये देखा है कि विराट कोहली और महेंद्र सिंह धोनी हमेशा से पिछले काफ़ी सालों से एक सेम पेज पर आए हैं। इनके बीच में कभी भी मैं आपको बताऊं कि एक कप्तान जो गया है और जो दूसरा कप्तान आया है, इतना बेहतर तालमेल हिंदुस्तान के क्रिकेट में आपको कभी भी देखने को नहीं मिला। इससे पहले जब भी कोई कप्तान गया है और जो दूसरा कप्तान आया है, हमेशा हमें विवाद देखने को मिले हैं। तो इन दोनों के बीच में बड़ी अच्छी एक मैं कह सकता हूँ कंपेनियनशिप है, दोनों एक दूसरे की बहुत इज्जत करते हैं, बहुत रिगार्ड करते हैं। लेकिन मुझे लग रहा है कि विराट कोहली शायद जो उनका एक अल्टीमेट ड्रीम है वो हिंदुस्तान को एज अ टेस्ट क्रिकेट में आगे लेके जाना है। और मैं आपको बता दूं कि अगर 2023 में 50 ओवर का वर्ल्ड कप नहीं होना होता तो विराट कोहली जरूर ओडीआई की कप्तानी भी छोड़ देते।
जी।
वो तो आपके पास सिर्फ डेढ़ साल का वक्त बचा है एक इतने बड़े इवेंट के लिए, तो इसलिए विराट कोहली ने ओडीआई की कप्तानी नहीं छोड़ी है, वरना वो ओडीआई की कप्तानी भी छोड़ देते।
बिल्कुल ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए। बस जाने से पहले एक बार फिर आपको फटाफट बता देता हूं कि विराट कोहली ने जो इस वक्त की सबसे बड़ी खबर दी है भारतीय क्रिकेट टीम से, विराट कोहली टी ट्वेंटी जो टीम है उसकी उसकी कप्तानी छोड़ रहे हैं। उन्होंने एक लेटर ट्वीट किया है और इस लेटर को अगर मैं आप कुछ बड़ी बातें आपको इस समय पढ़ के बताऊं तो सबसे बड़ी जरूरी बात उन्होंने ये कही कि उन्होंने जो अपना वर्कलोड है वो उनके ऊपर बहुत ज्यादा रहा है और उसको मैनेज करने के लिए भी वो ये कर रहे हैं। पिछले सात आठ साल से लगातार क्रिकेट खेल रहे हैं, तीनों फॉर्मेट में पांच छह साल से कप्तानी कर रहे हैं, तीनों फॉर्मेट में उनके ऊपर काफी ज्यादा वर्कलोड रहा है। टी ट्वेंटी की कप्तानी वो इसलिए छोड़ रहे हैं कि अपना वर्कलोड थोड़ा मैनेज कर पाए और as a batsman T twenty में जारी रहेंगे और कोशिश करते रहेंगे कि वो अपनी बैटिंग पर थोड़ा ज्यादा फोकस कर पाए। और साथ ही साथ उन्होंने ये बात कही है कि वो इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद कप्तानी नहीं करेंगे। विराट कोहली ने यह भी कहा कि उनकी इस बारे में सौरव गांगुली और जय शाह से बातचीत भी हुई है और साथ ही साथ उन्होंने ये बात भी कही कि वो इंडियन क्रिकेट और इंडियन टेस्ट टीम को अपनी जो उनकी पूरी क्षमता है, एबिलिटी है, उससे आगे लीड करने की कोशिश करते रहेंगे। तो विराट कोहली ने कप्तानी छोड़ने की बात कही है और सबसे प्रबल दावेदार इसके रोहित शर्मा माने जा रहे हैं कि जल्द से जल्द रोहित शर्मा को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की, T twenty Indian cricket team की कप्तानी दी जाएगी। चलिए, आपने खबर देखी विराट कोहली से जुड़ी हुई। अब आपको सीधे उस खबर पे ले चलते हैं। मैं कल पिछले दो दिनों से लखनऊ में था, TIMES NOW Navbharat नवनिर्माण मंच के लिए हम लोग वहां पर थे और कल रात से जो हमने लखनऊ में देखा, ऐसी बारिश शायद ही लखनऊ में किसी को याद हो। लोकतंत्र में आपको कुछ तस्वीरें दिखाता हूं। पिछले 16 घंटे की जो बारिश हो रही है लगातार, उत्तर प्रदेश की राजधानी को पूरे तरीके से पानी पानी कर दिया है। इतनी मूसलाधार बारिश शायद लोगों को अभी तक पिछले कई सालों में याद नहीं होगी। पूरा शहर इस समय बंधक है। हम आज जब आ रहे थे एयरपोर्ट तक पहुंचने में जो जद्दोजहद थी, कई जगह पेड़ गिरे हुए थे, कई जगह पर पानी भरा हुआ था, लग नहीं रहा था कि एयरपोर्ट पहुंच जाएंगे, अपनी फ्लाइट को ले पाएंगे। लगातार हो रही बारिश की वजह से शहर के ज्यादातर जो हिस्से हैं वो बिल्कुल नदी जैसे इलाके में तब्दील हो गए हैं। पानी इतना ज्यादा भर गया है कि सड़कें गायब हैं। विधानसभा में भी पानी घुस गया है। एयरपोर्ट के बाहर तो जल जमाव ऐसा था कि ये मैं अपनी आंखों देखी आपको बता रहा हूं कि मतलब लग नहीं रहा था कि एयरपोर्ट के दरवाजे तक पहुंच पाएंगे। 16 घंटे से लगातार लखनऊ में बारिश हो रही है और इस बारिश की वजह से हालात इतने खराब हैं कि प्रशासन ने लोगों को घरों में ही रहने की चेतावनी दी है। ये जो आप विजुअल्स देख रहे हैं इस वक्त, और बारिश इस कम से कम पिछले दो घंटे पहले तक लगातार जारी थी और ये देखिए गाड़ियां, क्योंकि पानी इतना भर गया था, कोई डिवाइडर पे चढ़ गई, कई जगह पर मंत्रियों के, डीएम के आवास तक के अंदर पानी भर गया था। साथ ही साथ सड़कें जो हैं वो पूरी तरीके से डूबी हुई हैं। आप ये देखिए कई जगह पर ऐसा आपको लगेगा, दो तस्वीरें आप देख रहे हैं, इसमें एक तस्वीर दिल्ली की भी आपको दिखा रहे हैं क्योंकि दिल्ली में भी लगातार काफी बारिश हुई है और उसके बाद दिल्ली में भी दिक्कतें जो हैं वो काफी बड़ी हैं। लेकिन ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं वो ट्रैफिक जैम की तस्वीरें हैं। ये दिल्ली के अंदर काफी भारी बारिश की तस्वीरें आपको इस समय दिखा रहे हैं। दिल्ली के अंदर भी जो बारिश हो रही है उसकी वजह से ट्रैफिक जैम है और दूसरी तरफ लखनऊ में जो बारिश है उसका कहर जबरदस्त मचा हुआ है। मैं सीधे आपको ले चलता हूं लखनऊ एक बार अपने सहयोगी आमिर हक के पास और आपको यह भी जानकारी दे देते हैं कि लखनऊ में इस वक्त कई फ्लाइट्स जो हैं वो डाइवर्ट कर दी गई हैं एयरपोर्ट से, क्योंकि लोग जो लखनऊ में जो रास्ता है पहुंचने का एयरपोर्ट का, वो कई जगह पर बाधा बनी हुई है। आमिर, करीब तीन घंटे पहले जब हम वहां से निकले थे तो बारिश के हालात बने हुए थे, बारिश हो रही थी, एयरपोर्ट के बाहर पानी था, सड़कों पर पानी था। अभी हालात क्या है?
देखिए अंकित, उसके बाद भी बारिश बदस्तूर जारी है और मैं कहूँगा करीब 18 घंटे का वक्त हो गया है जब से कल देर रात पानी बरसना शुरू हुआ था और पूरे पूरी रात और पूरे दिन बरसता रहा है पानी और इस वक्त भी बारिश हो रही है, आप देख सकते होंगे। और बल्कि रात घिर आई है, अंधेरा हो गया है, इस वजह से बहुत ज़्यादा आपको तस्वीरें नहीं दिखा।
जो दिन की तस्वीरें देख रहे होंगे उससे समझ में आ रहा होगा कि क्या हालात भारी बारिश की वजह से बने हैं राजधानी लखनऊ में। और लेकिन ये हालात सिर्फ लखनऊ के ही नहीं हैं, लखनऊ से सटे हुए तमाम जितने ज़िले हैं और बल्कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश और पूर्वांचल का जो क्षेत्र है वहां पर भी ज़बरदस्त बारिश देखी गई है पिछले सत्रह सत्रह अठारह घंटों में। और मौसम विभाग का अनुमान है कि अगले दो से तीन दिन इस तरह की बारिश जारी रह सकती है। बल्कि मौसम विभाग ने रेड अलर्ट घोषित किया है कम से कम दस जिलों में, उसमें गौतम बुद्ध नगर शामिल है, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कुछ और जिले और साथ ही कानपुर, हरदोई, कन्नौज, उन्नाव जैसे ज़िले जिनको रेड अलर्ट जोन में शामिल किया गया है। भारी बारिश और तेज़ हवा, ख़ास बात यह है कि इस बार बारिश के साथ साथ तेज़ हवा चल रही है जिसकी वजह से नुकसान और ज़्यादा बढ़ गया है। तमाम घटनाएं ऐसी हुई हैं जहां पर बिजली के जो पोल हैं वो गिर गए हैं, सड़कों पर पेड़ गिर गए हैं और उसकी वजह से ट्रैफिक बाधित हुआ है। ज़बरदस्त ट्रैफिक जैम तमाम स्टेट हाईवेज और नेशनल हाईवे पर कई जगह देखा गया है। इसके अलावा छब्बीस जिले ऐसे हैं जिनको येलो जोन में रखा गया है, जिसमें राजधानी लखनऊ, बाराबंकी, अयोध्या और ऐसे तमाम जिले शामिल हैं। गाजियाबाद भी येलो जोन में रखा गया है मौसम विभाग की ओर से। तो यानी अगले दो से तीन दिन परेशानी भरे हो सकते हैं और इस जल भराव की वजह से तमाम दिक्कतें ऐसी हैं जो लोगों को आ रही हैं। मतलब आ, मैं आपसे कहूंगा राजधानी लखनऊ में ही सैकड़ों घर ऐसे हैं जहां आज दोपहर खाना नहीं बन पाया। आज रात भी हालात क्या होंगे आ, बताना मुश्किल है, क्योंकि घरों के अंदर पानी भरा हुआ है जो लो लाइंग इलाके हैं और इसकी वजह से लोगों को ज़बरदस्त मुश्किल पेश आ रही है। साथ ही जिला प्रशासन की बात करें तो कम से कम
आमिर, मैं अभी देख रहा था कि जो मौसम विभाग है उसने बात कही है कि अगले 24 घंटे और भी बारिश हो सकती है। तो क्या कुछ प्र, स्पेशल प्रबंध हो रहे हैं प्रशासन की तरफ से? जैसे आप बता रहे हैं लोगों के घरों में पानी है, अगर बारिश इस तरह से जारी रही लखनऊ के अंदर तो परेशानी तो और ज्यादा बढ़ जाएगी।
जी बिल्कुल, जहां तक प्रकार का सवाल सूचना दी गई है जिला अधिकारी कार्यालय की ओर से, लोगों को अलर्ट जारी किया गया है, लोगों को बेवजह घर से बाहर निकलने से मना किया गया है और साथ ही बिजली के जो पोल हैं, खुले हुए सीवर हैं, उन सब से पेड़ों से दूर रहने के लिए कहा गया है और अलर्ट रहने के लिए कहा गया है। खासतौर से पुराने जो मकान हैं या कच्चे मकान हैं जिनके गिरने की संभावना हो सकती है इस तरह के मौसम में, वहां पर भी लोगों को अलर्ट जारी कर दिया गया है। इसके अलावा राजधानी लखनऊ की बात करूं पर अड़तालीस पंपिंग जो स्टेशंस हैं फुल कैपेसिटी पर काम कर रहे हैं। कोशिश यही है कि ड्रेनेज का पानी हो और जितना और पानी आ, आ, सड़कों पर भर गया है उनको किसी तरह से आ, निकाला जा सके। लेकिन आ, आ, ये देखना होगा आने वाले समय में और घंटों में और आ, आज रात के बाद कल सुबह तक हालात क्या होते हैं, क्योंकि आ, गोमती नदी आ, बीच से बहकर जाती है लखनऊ शहर के, आधा शहर नया शहर खासतौर से उसके दूसरी तरफ भरा बसा हुआ है और ऐसे में अगर पानी का जलस्तर गोमती नदी में बढ़ता है तो फिर निकासी ये एक बहुत बड़ी चुनौती जिला प्रशासन के लिए होगी।
बिल्कुल। जी। आमिर, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए। कई जगह लखनऊ में बिजली कटी हुई थी, मुझे पता नहीं अभी वापस बिजली आई है या नहीं आई है, लेकिन ये एक बार आप मैं ये देखिए, क्योंकि मैं खुद अभी वहां से देख कर आ रहा हूं। हम लोग कुछ चंद घंटे पहले ही लखनऊ में थे और उसके बाद यहां पर आए हैं। बिल्कुल आप जैसे ही बाहर निकलेंगे कहीं पे भी सड़कों पे पेड़ गिरे हुए हैं, पोल्स गिरे हुए हैं, एयरपोर्ट तक पहुंचना एक बड़ी महाभारत थी और साथ ही साथ लगातार बारिश उसको और भी मुश्किलें खड़ी कर रही थी। एयरपोर्ट के बाहर बिल्कुल ऐसा लग रहा है, दिल्ली एयरपोर्ट की वो तस्वीरें याद है आपको, इंदिरा गांधी एयरपोर्ट की, उससे ज्यादा पानी भरा हुआ है इस समय लखनऊ एयरपोर्ट के बाहर और कई फ्लाइट्स को डाइवर्ट कर दिया गया है लखनऊ से। तो अगर आप लखनऊ में हैं, अगर आप कहीं जाने की कोशिश कर रहे हैं तो समय थोड़ा एक्स्ट्रा लेके चलिए, ज्यादा समय लेके चलिए, काफी समय लगेगा आपको पहुंचने में। और दूसरी बात, पता कर लीजिए अपनी एयरलाइन से कि आपकी जो फ्लाइट है वो वहां से जा रही है नहीं, क्योंकि कई जगह पर वो डाइवर्ट भी कर दी गई है।